आज मैं आप लोगों के साथ masala puri की रेसिपी शेयर करूँगी। ये रेसिपी जैसे आम पूरी होता है ऐसे ही होता है, लेकिन इसमें थोड़ा सा मसाला ऐड करके चटपटा बनाया बनाया है मैंने और ये खाने के लिए बहुत ही टेस्टी है। आइए बनाना शुरू करें।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ ज्योतिका। Jyotika ki Rasoi में आपका स्वागत है।
masala puri बनाने के लिए मैंने लिया है एक बॉल और उसमें मैं ऐड कर दूँगी दो कप गेहूँ का आटा, जिसमें हम रोटी बनाते हैं वही आटा मैंने यूज़ किया है। ये दो कप आटा मैंने ऐड कर दिया है। इसके बाद मैं ऐड करूँगी मसाला। सबसे पहले मैं ये आधा छोटी चम्मच अजवाइन डाला है, धनिया पाउडर डाला है और ये आ, कुटी हुई मिर्च डाला है मैंने, लाल मिर्च कुटी हुई, और स्वाद अनुसार नमक। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। और इसको और भी ज़्यादा चटपटा करने के लिए मैंने चाट मसाला डाला है। इस अगर चाट मसाला नहीं है आप उसमें अमचूर पाउडर भी डाल सकते हो। हरा धनिया डाल दिया मैंने तो एक टेबल स्पून। और इसके बाद मैं ऐड कर दूँगी इसमें एक टेबल स्पून ऑयल। कोई भी कुकिंग ऑयल आप ऐड कर सकते हैं, घी भी ऐड कर सकते हो। और सारे चीज़ों को मैं इस तरह से मिक्स कर लेंगे हाथ से। और अभी मैं ये सारे चीज़ों को मिक्स कर लिया और अभी थोड़े थोड़े पानी डाल के इसको एक टाइट आटा गूँथ लूँगी। इसको थोड़े थोड़े पानी डाल के इस तरह से मैं आटा गूँथ लूँगी इस तरह से। और देखिए, हाँ,
हमने ये डो बना लिया है और ये डो थोड़ा सा हमने सख्त डो बनाया है, जैसे नॉर्मल रोटी बनाते हैं उससे थोड़ा सा टाइट। और एक कप पानी लिया था, उसमें से डेढ़ टेबल स्पून पानी बच गया है। और ये हमने गेहूं का आटा दो कप लिया था, एक कप पानी में वो डेढ़ टेबल स्पून पानी बच गया है। अभी हम इसको रेस्ट पे रख देंगे। पंद्रह मिनट के बाद हम इसका पेड़े बनाएंगे और पूरियाँ बेलेंगे। पंद्रह मिनट हो गया है। अभी हम आ, इसका थोड़ा सा पोर्शन लेके लोइयाँ तोड़ लेंगे। इस तरह से छोटे छोटे पेड़े बना लेंगे।
और हम अभी बेल लेंगे। बेलने के लिए मैंने चकले पे ऑयल ग्रीस कर लिया है और उसके ऊपर रख के जैसे नॉर्मल रोटी बेलते हैं, इस तरह से हमें बेलना है। और ये बहुत बड़ा पूरी नहीं बेलना है, रोटी के समान नहीं करना है, थोड़ी छोटी बेलना है। और इस तरह से, और ये देखिए मैंने इतना ही रखा है और इसमें मसाला दिखाई दे रहे हैं। हमने पूरियाँ तलने के लिए गैस पे कढ़ाई रख दिया है और तेल भी ऐड कर दिया है इसमें। और तेल जैसे गर्म हो जाए तो हम इसमें जो पूरी बेल के रखा है इसमें डाल देंगे और डालते ही इसको थोड़ा सा हम प्रेस कर देंगे करछी से ताकि ये पूरी फूल जाए। और ये देखिए फूलना शुरू हो गया है और ये जैसे फूल जाएगा तो हम इसको एक साइड से जैसे ब्राउन कलर हो जाएगा, गोल्डन ब्राउन कलर हो जाएगा तो हम पलट देंगे। इस तरह से, इस तरह से थोड़ा सा ऑयल भी ऊपर ऐसे डाल देंगे तो पूरी और भी फूल जाएगा। इस तरह से हम अलट पलट करके गोल्डन गोल्डन कलर आने तक हम इसको तल लेंगे, फ्राई कर लेंगे। और मीडियम फ्लाई फ्लेम में हम फ्राई करेंगे। और ये देखिए बहुत बढ़िया पूरी बना है और खाने के लिए तो बहुत ही टेस्टी चटपटा है, आपको बहुत पसंद आएगा, आप बना के देखिए। ये हम उतार लेंगे। मैं और एक फ्राई करके दिखा रही हूँ। इस तरह से मैंने पूरियाँ डाल, पूरी डाल दिया है और करछी से इस तरह से प्रेस कर देंगे और जैसे ये फूल जाएगा तो हम इसके ऊपर भी तेल थोड़ा सा डाल के फिर अलट पलट करके इस तरह से पलट देंगे और एक साइड से जैसे गोल्डन हो जाए, दूसरे साइड से भी गोल्डन कलर, सुनहरे कलर आने तक हम उसको तल लेंगे। ये देखिए बहुत बढ़िया पूरी बना है। ये देखिए पूरी इतनी बढ़िया बनी है और फिर हम इसको निकाल लेंगे कढ़ाई से। इस तरह से मैं आ, सारे पूरी तल के टिश्यू पेपर के ऊपर निकालते जाएँगे और रख के जाएँगे। आ, ये बहुत बढ़िया पूरी बना है। एक एक करके मैंने सारी पूरी तल के निकाल लिया है और अभी हम सर्व करेंगे। हमारी masala puri बन के तैयार है। ये पूरी बहुत ही टेस्टी और बहुत ही चटपटा है। आलू की सब्ज़ी दही के रायते के साथ ये बहुत ही टेस्टी लगता है। आप एक बार बना के ज़रूर देखिए, आपको बहुत पसंद आएगा और खाने के लिए भी बहुत ही टेस्टी है। मैं इसको तोड़ के दिखा रही हूँ। ये देखिए इतना नरम पूरी बना हुआ है और खाने के लिए भी बहुत ही टेस्टी है।
आप एक बार ज़रूर बना के देखिए, आपको बहुत पसंद आएगा। मेरी रेसिपी, मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और मैं एक और वीडियो के साथ आपके पास आऊँगी, तब तक के लिए नमस्ते।